Hello everyone, this is Shivam and इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं आपकी बहुत ही ज़्यादा डिमांडेड इंग्लिश के सैंपल पेपर थर्ड के सॉल्यूशन के बारे में। अगर इससे पहले आपने सैंपल पेपर टू का कंप्लीट सॉल्यूशन नहीं देखा तो लिंक मिलेगा आपको डिस्क्रिप्शन में। साथ ही साथ क्या आप सैंपल नंबर फोर का सॉल्यूशन चाहते हो तो फटाफट से कमेंट सेक्शन में बता दोगे कि हमें सैंपल पेपर फोर का भी सॉल्यूशन चाहिए, ठीक है। और हिंदी के भी सैंपल पेपर बहुत जल्द अपलोड किए जाने वाले हैं। आप तो इतना बोल रहे हो यार, संस्कृत के भी सैंपल पेपर अपलोड करो, भाई वो थोड़ा ज़्यादा हो जाएगा, ठीक है। तो मैं तो संस्कृत में नहीं जाने वाला हूँ, जाने वाला हूँ। हालांकि मेरे बोर्ड्स में अच्छे खासे मार्क्स आए थे, बट मैं बहुत पहले संस्कृत पढ़ा था, तो उससे तो मैं दूर दूर तक कोई रास्ता, कोई मेरा मतलब नाता ही नहीं है, ठीक है। तो उसके बारे में नहीं जाऊंगा, फिलहाल आते हैं और इसका सॉल्यूशन करते हैं, ठीक है। चलो एक एक करके हम लोग पैसेज को पढ़ना स्टार्ट करते हैं। पैराग्राफ नंबर वन पढ़ते हैं। Have you ever felt at something so miserably, ठीक है, क्या आप किसी चीज में इतने बुरी तरीके से फेल हुई हो, फेल हुए हो that the thought attempting to do it again, तो इसके लिए ये सोचना कि हम इसको फिर से करेंगे, was the last thing you wanted to do. तो आपने लास्ट थिंग में क्या किया था इसके बारे में सिंपली आपसे ये पूछ रहा है। तो सेकंड पैराग्राफ में चलो, if your answer is yes, यानी कि हाँ मैं इसे फिर से करूंगा, अगर ये आपका आंसर है then you are not a robot, तो आप जो है रोबोट नहीं है, ठीक है। चलो देखो आगे क्या है। Unlike robots we humans beings, अगर रोबोट को छोड़ दिया जाए तो हमारे पास फीलिंग है, इमोशन है, हमारे कुछ ड्रीम्स है। We are all meant to grow and stretch despite our the circumstances and our limitation, यानी कि हमारे पास अपना फीलिंग है, इमोशन है, ड्रीम्स है, और अपने स्ट्रेच, अपने सर्कमस्टांसेस के अकॉर्डिंग हम अपने लिमिटेशन के अकॉर्डिंग अपने आप को स्ट्रेच करते हैं या ग्रो करते हैं। Flourishing and the trying to make our dreams come when you fail despite all of our hard work, है ना। यानी कि अगर आप बहुत ज़्यादा हार्ड वर्क करते हो, है ना, और अगर आप सिंपली फेल हो जाते हो तो जो आपका ड्रीम्स है, ठीक, जो आपका ड्रीम्स है वो बीच में, वो उसके लिए आप फिर से लड़ाई करने के लिए तैयार हो, ठीक है। यानी अपने ड्रीम्स को कम करने के लिए अगर आप फेल भी हो जाते हो तो भी हार्ड वर्क करते रहते हो। Do you stay down and accept the defeat और do you get up again, है ना। यानी कि आप क्या रहते हो कि वहां पर सोचते हो कि नहीं, ठीक है, कि ये मेरे से नहीं होगा, स्टेप डाउन कर जाते हो, या फिर एक्सेप्ट करते हो कि हाँ मैं हारा हूं लेकिन मैं फिर से उठूंगा, मैं बार बार उठूंगा जब तक मैं सेटिस्फाई नहीं हो जाता हूं, जब तक मेरे को ये अचीवमेंट जो है वो नहीं मिल जाता है। If you have tendency to preserve and keep going then you are have What expert call grit, है ना। यानी कि अगर आप में ये, आप में हॉबी है, अगर आपके अंदर ये है कि मैं बार बार गिरूंगा लेकिन बार बार उठूंगा, है ना, बार बार गिरूंगा लेकिन बार बार उठूंगा और ये मैं करके दिखाऊंगा, तो एक्सपर्ट के अकॉर्डिंग उसको ग्रीट बोलते हैं। जिसके अंदर दृढ़ता है, जिसके अंदर किसी चीज को करे, खड़े रहने की एक क्षमता है, भाई मैं ये करके रहूंगा, जब तक कंप्लीट ना हो तब तक करके रहूंगा, उसको एक्सपर्ट ने क्या नाम दिया है, that is grit का। थर्ड पैराग्राफ में आओ, फॉलिंग डाउन और falling is one of the most agonising, embarrassing and the scariest human experience. हालांकि इस पॉइंट से मैं इस, इसमें डिसएग्री करता हूं। भाई फॉलिंग जो है वो किस टाइप से हमें एम्बैरेसिंग करता है, कभी एम्बैरेसिंग नहीं करता, ठीक है। मेरे को तो कभी नहीं लगता, मैं बता रहा हूँ पिछले दो साल से बना रहा हूँ, आप मेरा देख सकते हो इक्कीस सौ वीडियो मैंने अपलोड कर दिया, इक्कीस सौ वीडियो, और कंटेंट मेरे अकॉर्डिंग तो जबरदस्त कंटेंट मैंने प्रोवाइड किया है, बट फिर भी अभी देखो मेरे थर्टी के सब्सक्राइबर भी कंप्लीट नहीं है, और बाकी सब लोगों के देखता हूं तो दो सौ में कंप्लीट हो जाते हैं, बट मैंने हार नहीं माना है। मैं चाहता हूं कि मेरे जब तक एक मिलियन सब्सक्राइबर नहीं होंगे तब तक मैं नहीं बैठूंगा, मैं पर डे हार्ड वर्क करूंगा, आप जो बोलूंगा मैं करूंगा, ठीक है। तो मतलब ये तो मेरे को नहीं लगता कि मेरे को एम्बैरेसिंग लग रहा है कि मेरा नहीं हो रहा है, ठीक है। एगोनाइजिंग यानी कि मतलब हेटरेड टाइप का वर्ड है, स्कैरिस्ट बहुत बेकार सा लग रहा है, ठीक है, तो ऐसा हमें नहीं लग रहा है। But it is also one of the most educational, empowering and the essential part of living and successful to uh, living successful and the uh, क्या लिखा हुआ है यार, फुलफिलिंग लाइफ, यही है मैं भी शायद लिखा हुआ, ठीक है। लेकिन जिसको वैसा लगता है, बट इसके अकॉर्डिंग है कि ये एक एजुकेशनल है, एम्पावरिंग है और इसेंशियल पार्ट है किसी भी लिविंग का उसके सक्सेसफुल होने के लिए, ठीक है। यानी कि सक्सेसफुल होना है तो आपको गिरना ही पड़ेगा, अगर आपने गिरा नहीं है तो मैं नहीं मानता कि आप अच्छे सक्सेसफुल पर्सन हो, ठीक है, या स्टूडेंट हो, जो भी आप बोलो, ठीक है। लाइक अगर आप टू क्लास से थ्री क्लास से लगातार आप टॉप कर रहे हो, टॉप कर रहे हो, टॉप कर रहे हो, टॉप कर रहे हो, तो मैं बोलता हूं कि आपको स्कूल बदल लेना चाहिए, ठीक है। सिक्स तक जाओ, अगर हमेशा टॉप कर रहे हो, टॉप कर रहे हो, टॉप कर रहे हो, टॉप कर रहे हो, तो आपको स्कूल बदलने, बदल लेना चाहिए। हो सकता है आप रॉन्ग स्कूल में हो सकता है कि आपके उस स्कूल में स्टूडेंट्स के पास उतना पोटेंशियल नहीं है कि आपके साथ कम्पीट कर पाए। आपका इसका मतलब ये नहीं कि आप टॉप हो, आप टॉपर हो, नहीं, आपको स्कूल बदल कर देखो तो आपको एक्चुअल में पता चलेगा कि क्या होता है, ठीक है। चलो आ जाओ आगे। Do you know that the perseverance is, अच्छा perseverance sorry is one of the seven qualities that you have to described as the key of the personal success and the betterment in society, ठीक है। यानी कि क्या आप जानते हो कि, अ, जो परसिवरेंस है, यानी कि ये जो दृढ़ता है, ये जो ग्रिट है, ये जो है सात जो सक्सेसफुल पॉइंट्स है उसमें से केवल एक पॉइंट्स है, ठीक है। द अदर सिक्स आर, जो अदर छह हैं वो है curiosity, gratitude, optimism, self control, social intelligence and zest. ये जो है सात जो है परसिवरेंस को लेकर, ये जो सात पॉइंट्स है ना, ये किसी भी चीज के लिए बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। Thomas Edison is a model of the grit, है ना। जो थॉमस एडिसन का मॉडल था वो किसका, ग्रीट का था, एक दृढ़ता का था। जब तक नहीं बनाएँगे, मतलब वही, जब तक तोड़ेंगे नहीं तब तक छोड़ेंगे नहीं, है ना, सुने हो ना, बस वही। For trying thousand plus times, है ना, thousand plus times to invent the light bulb. If you are the reading this with the light on in your room, you know well he succeeded, है ना। अब कोई बच्चा देखो कमेंट सेक्शन में जरूर करेगा, नहीं सर उस टाइम तो लाइट ऑफ था। देखो अरे यार तुम लोग ऐसा ही कमेंट करते हो। एक बोल रहा है सर आप प्लस माइनस माइनस क्यों कर दिए, तो हम बोले ये, ये कौन सा क्वेश्चन है। उसके नीचे मैंने कमेंट किया कि प्लस माइनस माइनस ही तो होता है। नहीं, हमारे सर ने एक बार माइनस कर दिया, हा, हा, हा। हम बोले ये क्या नशा है भाई, मतलब कुछ भी कर रहे हो यार, कुछ भी कमेंट कर रहे हो, मतलब क्या ही बोल सकते हैं हम, छोड़ो आगे चलो। He merely stated that what he had were not failure. Did you did were hundred of ways not to create a light bulb, है ना। उनके पास क्या था, हंड्रेड रीजन था कि वो लाइट बल्ब नहीं क्रिएट कर सकते थे। वो बहुत सारे एक्सक्यूज दे सकते थे कि मैंने इससे ट्राई किया, उससे ट्राई किया, मेरे से नहीं हुआ, ठीक है। This statement not only reveal his grit but also his optimism for looking at the bright side. यानी कि ये जो पॉइंट है उनका, वो एक्चुअल में क्या करता है, ब्राइट साइड को उनको दिखाता है कि उन्होंने हार नहीं माना। हजार बार फेलियर होने के बाद भी उन्होंने हार नहीं माना। सोच रहे हो कि आप दो बार, तीन बार, चार बार एक क्वेश्चन को सॉल्व करते हो, हार मान जाता है, ए, मेरे से नहीं होगा यार, मैथ्स बहुत बोरिंग है, साइंस बहुत बोरिंग है, ऐसा कहने लगते हो। इन्होंने बताओ कि आप तो फिर भी दो तीन मिनट का काम करते हो, पांच मिनट का हार्डली होगा, ठीक है, दस मिनट का हार्डली होगा, बट इन्होंने तो एक बल्ब को बनाने के लिए हमको लगता है कि चार पांच महीना वेस्ट किया होगा, और चार पांच महीने के बाद समझ रहे हो वेस्ट हो जाना, और फिर उसके बाद जो टाइम लगा होगा, एक दिन लगा होगा, दो दिन लगा, जो भी एक बल्ब बनाने में टाइम लगा, हजार बार फेल होने के बाद भी ये बंदा जो था वो टक्का रहा। और इसीलिए आज हम लोग जानते हैं थॉमस एल्वा एडिसन को, ठीक है। आगे चलो, आगे चलो, फोर्थ, फोर्थ पैराग्राफ में देखो क्या है, ग्रीट कैन बी लर्न। ये मतलब चैप्टर जो है सिंपली वही हम लोग बोल सकते हैं परसिवरेंस या ग्रीड से रिलेटेड सारा का सारा चैप्टर हमें देखने को मिल रहा है। Grit can be learn to help become more successful, है ना। ये हमें क्या आता है कि ज्यादा सक्सेसफुल बनाने के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है। आज से जब आप देख रहे हो ना, आप एकदम मान लो कि आपको दो sample paper per day solve करना है, दो sample paper per day solve आपको करना ही करना है, चाहे वो किसी सब्जेक्ट्स के हो। लाइक अगर आपको मैथ्स केवल बैठ के पढ़ाने में मन नहीं लगता तो आप उसके साथ साइंस करो, आप इंग्लिश करो, आप Social science करो, आप हिंदी करो, ठीक है। लेकिन आपको दो सैंपल पेपर करना है। जैसे मैंने कुछ देर पहले लिया था कि मैं दो वीडियो पर डे पक्का डालूंगा, चाहे कुछ भी हो जाए, मैं डालता हूँ, कभी-कभी एक हो जाता है, उसके लिए सॉरी थोड़ा। <laughs> चलो आ जाओ। One of the technique that helps is mindfulness, है ना। इसमें क्या है कि एक जो सबसे बड़ा टेक्निक है वो क्या है, माइंडफुलनेस है। Mindfulness is a practice that helps the individual stay in the moment by bringing awareness of his or her experience without judgment with his practice, with his practice of mindfulness, ठीक है। यानी कि माइंडफुलनेस क्या होता है, जैसे अगर आप क्या हो रहे हो कि बहुत ज़्यादा सप्रेस हो चुके हो, डीमोटिवेशन आ रहा है, तो आपका क्या होता है, मेरे से नहीं होगा यार, मेरे से नहीं होगा, ठीक है। आप ऐसा सोचने लगते हो कि मेरे बस की बात नहीं है। एक होता है माइंडफुलनेस, नहीं होगा मेरे से, मैं ट्राई करूंगा तो होगा, अगर नहीं ट्राई करूंगा तो नहीं होगा, बट अगर ट्राई किया ना तो पक्का होगा, हंड्रेड परसेंट होगा। बस यही है माइंडफुलनेस, ठीक है। आगे चलो, individual have the ability to stop the self sabotaging downward spiral of the hopelessness, despair and the frustration, ठीक है। यानी कि हर एक के पास, हर एक के पास ये माइंडफुलनेस जो है वो एक टाइप्स का एबिलिटी प्रोवाइड करता है कि वो अपने ऊपर जो है अपने आप को ऐसा पुश ना कर दे कि वो नीचे की तरफ चला जाए, अपने आप को धक्का ना दे दे कि वो अपने आप को ऐसा सोचे कि नहीं मैं तो फेल ही ठीक हूँ, मैं सक्सेसफुल नहीं कर सकता, मैं इसी लिमिटेशन में ठीक हूँ। जिस दिन ये लिमिटेशन टूट गया ना, जिस दिन आप ये सोचना छोड़ दिए ना कि नहीं मैं इससे भी आगे जा सकता हूँ, मैं जहां अभी हूं ना, अगर थोड़ा और मेहनत किया और आगे चला गया, और आगे चला गया, और आगे चला गया, खतरनाक तरीके से, कब आप तुम बीएमडब्ल्यू के शोरूम के पास पहुंच जाओगे कोई गारंटी नहीं है। कुछ ज्यादा दिखा दिए सर, कोई बात नहीं, आगे चलो क्वेश्चन पढ़ते हैं। नहीं, फिफ्थ पैराग्राफ भी बचा हुआ है। What did you do overcome to negative and the self sabotaging feeling of failure, ठीक है। चलो, reflect on what you did and try to use those same powerful resources to help you today. यानी कि सिंपली क्या है कि आप, अ, डीमोटिवेशन के राह पे मत जाओ, आप फेलियर के राह पे मत जाओ, और कौन सा ऐसा नेगेटिव चीज है जो आपको सिंपली फेलियर के बारे में भर रहा है, उसको सिंपली आप क्या करो, पकड़ो, एकदम दम तक धुनो और वैसे पावरफुल रिसोर्सेज का यूज करो जो कि आपको सक्सेसफुल करने में हेल्प कर सकते हैं आज के टाइम में, ठीक है। तो इस बेसिस पे अब आपको कुछ क्वेश्चंस प्रोवाइड किए जाएंगे और आपको क्या करना है, एक एक करके आंसर करना है, ठीक है। तो देखो, based on your understanding of the passage answer the given question, ठीक है। एक एक करके क्वेश्चन देना शुरू करते हैं। फिर क्या है, grit can be learn to help become more successful, है ना। ग्रिट क्या होता है भाई, करेगा अपन करेगा और करता ही रहेगा। यानी कि किसी चीज पर दृढ़ता होना, किसी चीज के लिए तप करना, किसी के पीछे एकदम खड़े रहना कि नहीं मेरे से होगा तो मैं होगा, ठीक है। The underline word can be substitute with the word, अरे भैया अभी हमने देखा था परसिवरेंस, है ना, P E R S E R V E R A N C E, perseverance जो होगा इसका राइट आंसर होगा, ठीक है। बी पार्ट में आओ, Choose the statement from the following that is not appropriate according to the passage, यानी कि पैसेज के अकॉर्डिंग कौन सा अप्रोप्रिएट नहीं है। Grit can not be learn to help become more successful, नहीं भाई ये तो सक्सेसफुल होने के लिए बिल्कुल जरूरी है, ये तो हमारा क्या हो गया, ये तो हमारा बिल्कुल गलत है, ठीक है। Grit can not be learn to help become more successful, ठीक है। बी देख लेते हैं क्या, practising our dreams comes true is grit when life is going out away, ठीक है। मतलब क्या है, प्रैक्टिसिंग आवर ड्रीम्स, है ना, अपने ड्रीम्स को प्रैक्टिस करना और comes true is the great when life is going out away. नहीं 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 नहीं, देख लेते हैं थोड़ा सी पार्ट में देख लेते हैं। Mindfulness can be learn to help you, mindfulness can learn to help you become more successful. Mindfulness जो होता है वो can be learn to help you become more successful, हाँ बिल्कुल ये भी बात सही है। डी में क्या है, reflect on what you did and try to use those same powerful resources to help you, बिल्कुल ये हमने लास्ट पैराग्राफ में भी देखा। तो बी पार्ट जो हमें लग रहा है कि grit can not be learn to help become more successful, this is जो है वो बिल्कुल गलत है। हालाँकि हमें दिया हुआ था कि ग्रीड जो है वो केवल अकेला नहीं है, अकेला नहीं कर सकता, उसके साथ साथ हमारे पास छह और चीजें हैं। तो choose the statement from the following that is not appropriate according to the passage, ठीक है। बी में देख लेते हैं, एक बार फिर से पढ़ लेते हैं। Practising our dreams comes true is the great when life is going out away, हाँ ये भी तो हमारा सिंपली था, ठीक है। सी पार्ट में mindfulness can learn to help you become more successful, mindfulness जो था वो हमें लर्न करता है सक्सेसफुल करने के लिए, तो माइंडफुलनेस वाला थोड़ा हम लोग एक बार पढ़ लेते हैं। Grit can learn to become more successful, one of the technique that helps is mindfulness, ठीक है। Mindfulness is the practice that helps is the individual stay in the moment by bringing awareness, यानी कि यहाँ पे जो हमें दिया है मोर सक्सेसफुल, तो ये सिंपली क्या करता है, एक टाइप्स का हम लोग को, अ, एक टाइप्स का अवेयरनेस प्रोवाइड करता है कि हम लोग सक्सेसफुल कर सकते हैं, यानी कि नॉट अप्रोप्रिएट जो होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी, ठीक है। Option number C is the right answer, ठीक है। सी पार्ट में आओ, select the sentence from the following that reveal Thomas Edison grit, है ना, यानी कि थॉमस एडिसन के पास कौन सा ग्रिट था, कौन सा था ऐसा कि नहीं अपन करेगा ही तो करेगा। तो देखो क्या है, ए पार्ट में है, did you know that grit is one of the seven quantities, ठीक है, that has been described as the key of the personal success and the betterment in society. ये तो हमें लिखा हुआ था, ठीक है, बट ये थॉमस अल्वा एडिसन से था ऐसा हमें कहीं भी देखने को तो नहीं मिला। बी पार्ट में देखो, we are all meant to grow and stretch despite our circumstances and out of limitation, ये भी हमें गिवन था, बट ये, अ, अ, थॉमस, अ, एडिसन से तो ये रिलेटेबल नहीं था। सी पार्ट में है there are hundred of ways not to create a light bulb, बिल्कुल ये तो था वो हमारे पास राइट आंसर है कि उनके पास हंड्रेड तरीके थे जिसके कारण से वो कह सकते थे कि लाइट बल्ब जो है वो क्रिएट नहीं किया जा सकता है, बट उन्होंने फिर भी इस बात के लिए ग्रेट करके रखा, इस बात के पीछे रहा कि नहीं मैं कर सकता हूं। यानी कि कौन सा option number C is the right answer of this question. ठीक है, डी पार्ट में आओ। According to the passage falling down और failing is one of the most, हाँ यहाँ पे एक याद रखो, ये जो था जो मैंने आपको बोला था कि ये मेरे पे सुटेबल नहीं है, वो कौन सा था? वो था एगोनाइजिंग, एम्बैरेसिंग और स्कैरियस्ट। ठीक है, ये तीनों पॉइंट्स आप यहाँ पे भर दोगे तो डायरेक्ट पैसेज से उठाया गया है। ठीक है, चलो ठीक है, ये कौन सा था पैसेज, सॉरी ये जो था थर्ड पैराग्राफ में था। ठीक है, आप जाकर वहां पे सिंपली देख सकते हो। ठीक है, ई पार्ट में देखो क्या है, what do the phrase keep going refer to in the line, did you have the tendency to reserve and keep going. अच्छा ठीक है, क्या है, what does the phrase keep going refer, अच्छा कीप गोइंग करते रहो, लगातार करते रहो। ठीक है, refer to in the line if you have the tendency to reserve and keep going, to walk नहीं ऐसा नहीं था, टू बिल्ड ऐसा भी कहीं कुछ हमें गिवन नहीं था, moving in the certain direction ऐसा कहीं वर्ड ही यूज नहीं किया गया है। डी पार्ट में कंटिन्यू डूइंग समथिंग डिफिकल्ट है ना, कंटिन्यू डूइंग समथिंग डिफिकल्ट, हाँ बिल्कुल यही चीज जो है ये हमें पैसेज से समझ में आता है कि हमें क्या करना चाहिए, कि हमें हमेशा करते रहना चाहिए चाहे कितना भी डिफिकल्ट क्यों ना हो, हमें ग्रीट बना के रखना चाहिए कि मैं करेगा मतलब करेगा, यानी कि कौन सा option number D is the right answer. F में देखो, select the appropriate option to complete the given sentence, यानी कि अप्रोप्रिएट ऑप्शन को सेलेक्ट करना है गिवन सेंटेंस को कंप्लीट करने के लिए। ठीक है, the word gratitude refers to the quality of thankfulness. भाई ग्रेटिट्यूड क्या होता है, थैंकफुलनेस को ही तो डिनोट करता है, यानी कि कौन सा ऑप्शन नंबर डी तो हमें सिंपली यहाँ पे दिख रहा है। ठीक है, जी पार्ट में आओ, choose the option that makes the correct use of modal, modal as use to passage is fill in the blanks space. ठीक है, देखो यहाँ पर जो मॉडल है ना, ये वो मॉडल नहीं है जो आप समझते हो ना कि जो हेल्पिंग वर्ब होते हैं, जो मॉडल्स होते हैं, वो मॉडल्स नहीं है भाई। यहाँ पे मॉडल्स वो नहीं है कि मैं आपने यूज कर दिया, ये, ये सब यूज यहाँ पे नहीं करना है। ठीक है, देखो क्या है, मॉडल्स को एक्चुअल में यूज करना है। ठीक है, तो देखो they allowed to me model it on stage, they allowed me to, नहीं ऐसा नहीं कुछ नहीं था। John Austin was regarded to as the model of grit in friction, हाँ बिल्कुल ये बिल्कुल हो सकता है, लग तो रहा है। John Austin was regarded to regarded as the model of grit of friction, है ना, क्या खतरनाक बात कही है इसने। सी पार्ट में देखो, the first Women up was not certainly a model, नहीं वो मॉडल नहीं है भाई। The business model must work because of its novelty. देखो अब आपको क्या लगेगा, क्या लगेगा यहाँ पे, यहाँ पे आप सिंपली क्या करते हो ना, जब आपको प्रॉब्लम होता है तो जो सेंटेंस बढ़िया लगता है ना उसमें बैठा देते हो। तो डी ऑप्शन में आपको लगेगा कि the business model must work because of its novelty. ये सुनने में कितना मजा आ रहा है सर, मतलब आ हा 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 हा, दिल गार्डन गार्डन हो गया। आप टिक लगा कर आ जाओगे, गलत हो जाओगे भाई, गलत हो जाओगे। जो बिजनेस मॉडल है ना, यहाँ पर मॉडल वर्क नहीं होगा। क्यों? क्योंकि ऑप्शन में देखो क्या लिखा है, choose the option that makes the correct use of model as used in the passage, passage है ना, used in the passage to the fill in the blank space. तो यहाँ पर क्या है, John Austen was regarded as the model of grit in fiction. ठीक है, ये जो होगा वो आपका राइट आंसर होगा। ध्यान से क्वेश्चन पढ़ा करो, कुछ भी पढ़ोगे बढ़िया लग जाएगा और भर के आ जाओगे, ऐसा नहीं होता। एच पार्ट में आओ, which of the following can stop the self sabotaging downward spiral and the hopelessness, despair and the frustration. ठीक है, ये इसमें से कौन सा जो है वो सिंपली क्या कर सकता है, उसको रोक कर सकता है। ठीक है, तो ये सबको कौन रोकता है, माइंडफुलनेस, है ना, यही तो था माइंडफुलनेस जो था वही एक्चुअल में सबको रोकने का काम करता था। देखो ऑप्शन नंबर ए में भी आपको दिया हुआ है, that is option number A is the right answer. I part में आओ, failure is the most frustrating emotion felt by a person who is regularly trying. बिल्कुल ट्रू है, बिल्कुल ट्रू है। हालाँकि हमें सेंटेंस में वहाँ पे दिया हुआ था, ठीक है, कौन कौन सा था, एगोनाइजिंग, एम्बैरेसिंग, स्कैरिस्ट, ठीक है, तो उसी में से एक हमारे पास था क्या, फ्रस्ट्रेशन, तो वो तो हमारा बिल्कुल सही है। ठीक है, आप कंटिन्यू एफर्ट करते रहो, कंटिन्यू एफर्ट करते रहो, लेकिन कुछ मिलता नहीं है ना, बहुत बुरा लगता है। बट कोई बात नहीं, एफर्ट करते रहो, कभी ना कभी टाइम ऐसा जरूर आएगा जब तुम टॉप पे पहुँच जाओगे और फिर सोचोगे कि क्या यार कहाँ पे था मैं और कहाँ पहुँच गया। ठीक है, जे पार्ट में देखो, complete the given analogy correctly with the word from the passage. ठीक है, डिसअपियर, डिसडेन, है ना, डिसडेन का जो है डिसअपियर है, तो पॉजिटिविटी का क्या हो जाएगा भाई, ऑप्टिमिज्म, है ना, क्या होगा, optimism is the right answer of this question. ठीक है, तो यहाँ पर हमारा क्वेश्चन नंबर वन जो है फाइनली कंप्लीट होता है। सेकेंड पैसेज में चलो, सेकेंड पैसेज में दिया है read the passage given below. नीचे जो पैसेज दिया गया है उसके बारे में आपको अच्छे तरीके से रीड करना है। क्या दिया हुआ है, Ladakh has always experienced seasonal water scarcity according to the Maris November, a co founder of the study. एक स्टडी के को फाउंडर हैं, ठीक है, उनके अकॉर्डिंग क्या है कि जो लद्दाख है वो हमेशा एक सीजनल वाटर स्कैरिटी जो है वो हमेशा एक्सपीरियंस करता है, वाटर का प्रॉब्लम वहाँ पे होता है। क्यों? क्योंकि ज़्यादातर पार्ट वहाँ पे जो है वो आइस के फॉर्म में हमें देखने को मिलेगा, तो जब वो मेल्ट करेगा तभी वाटर के फॉर्म में एक्चुअल में हमें देखने को मिलेगा। ठीक है, Nasser told Glacier Hub water scarcity issue are the frequent, है ना, ये क्या है, एक फ्रिक्वेंट इशू हमें देखने को मिल रहा है and annual phenomenon in Ladakh because of the complete dependence of the irrigated agriculture from melt water, क्योंकि यहाँ पे मेल्ट वाटर से ही सारा का सारा इरिगेशन जो है वो डिपेंडेंट हमें देखने को मिलता है, स्पेशली फ्रॉम द ग्लेशियर, ठीक है। और एक्चुअल में ये किससे डिपेंडेंट है, तो ग्लेशियर से डिपेंडेंट है कि ये मेल्ट करेगा तो फिर यहाँ पे जितने भी एग्रीकल्चर है उसे इरिगेट किया जा सकता है। Since the glaciers reside at a much higher altitude than the villages, ठीक है, यानी कि ये विलेज के कंपेयर में बहुत ही ज़्यादा, अ, हाई एल्टीट्यूड पे हमें देखने को मिलता है। The melt water from this water source comes quite late in the year, इसीलिए यहाँ पर जो हमें वाटर सोर्स है वो बाकी दूसरे के मुकाबले में कम, थोड़ा लेट होते हुए हमें देखने को मिलता है। And so there is a regular problem of the severe water scarcity even year in those months. इसीलिए यहाँ पर हमें क्या देखने को मिलता है, वाटर स्कैरसिटी हमें रेगुलर बेसिस पे देखने को मिलता है हर साल, ठीक है। In those month when sowing of the cultivated plants starts, that is in the earth spring, ठीक है, यानी कि जो अर्थ स्प्रिंग का टाइम होता है जब प्लांट्स को सिंपली कल्टीवेट किया जाता है, ठीक है, अ, उस केस में यहाँ पर सिंपली क्या देखने को मिलता है कि बहुत ज़्यादा वाटर का प्रॉब्लम, वाटर का स्कैरसिटी हमें देखने को मिलता है। सेकेंड पैराग्राफ में आओ, climate change has increased water shortage in the mountain. देखो क्लाइमेट चेंज जो है वो सबसे बड़ा रिस्पॉन्सिबिलिटी करता है इसके लिए, किसके लिए, वाटर शॉर्टेज के लिए, कहाँ पे, तो माउंटेन में, माउंटेन रीजन वर्ल्ड वाइड, ठीक है। Artificial glaciers helps to alleviate seasonal water shortage. अब आर्टिफिशियल ग्लेसरीज जो है, अ, ग्लेशियर, सॉरी ग्लेसरीज क्या बोल रहा हूँ मैं, ग्लेशियर जो है वो एक्चुअल में हेल्प करता है एलिवेटेड सीजनल वाटर शॉर्टेज को सिंपली क्या करने के लिए, कम करने के लिए, by storing melt water from the winter month, ठीक है, ताकि वो क्या कर सके, मेल्ट, अ, जो मेल्ट वाटर है वो सिंपली क्या कर सके, उसको स्टोर कर सके in the ice structure at an altitude lower than the natural glaciers. फिर ग्लेशियर को ग्लेसरीज बोल रहा हूँ, मतलब वो भाई उसको मान लियो, ठीक है, मैं क्या कर सकता हूँ नहीं पता। And the higher than the cultivated fields, ठीक है, और ये क्या होता है, कल्टीवेटेड फील्ड से थोड़ा हायर होता है। There are several types of artificial glacier, हाँ इस बार सही बोला हूँ, ठीक है। यहाँ पर हमें बहुत टाइप्स के आर्टिफिशियल ग्लेशियर देखने को मिलता है due to their lower altitude, ठीक है, क्योंकि इसका एल्टीट्यूड बहुत कम है। This stores of the ice melt earlier than the natural glacier, ठीक है, यानी कि यहाँ पर क्योंकि इसका एल्टीट्यूड बहुत कम है इसीलिए यहाँ पे जो मेल्ट वाटर होता है ना उसको आप पहले ही स्टोर कर सकते हो, जो कि नेचुरल ग्लेशियर है उसके कंपेयर में।
प्रोवाइडिंग इरिगेशन, जो कि आपको क्या करेगा, इरिगेशन प्रोवाइड करेगा just in the time of the start of the agriculture season. जैसे ही एग्रीकल्चर सीजन जो है वो स्टार्ट होगा। मतलब सिंपली यहाँ पे क्या होता है कि वाटर स्कैरसिटी हमें इतना ज़्यादा देखने को मिलता है कि वाटर को यहाँ पे स्टोर करके रखना पड़ता है ताकि वो इरिगेशन कर सके या फिर दूसरे टाइम में उसको अच्छे तरीके से यूज कर सके। थर्ड में आते हैं, थर्ड पैराग्राफ में है constructed ice reservoirs along with water management system have long been in Ladakh techno-, uh, technological repertoire. According to the Nasr chapter of the ethnic and the culture dimension of knowledge, ठीक है, यानी कि उनके अकॉर्डिंग, किसके, नर्सर के अकॉर्डिंग क्या है कि जो कंस्ट्रक्टेड आइस रिजर्वर्स है जिसमें आपका आ जाएगा कि वाटर मैनेजमेंट सिस्टम है, ये जो है वो लद्दाख में एक्चुअल में क्या करता है, टेक्नोलॉजिकल रिपर्टियर का वर्क कर रहा है बहुत टाइम से, ठीक है। Ladakh has the long history of water harvesting. Ladakh के पास अपना एक पुराना बहुत बड़ा हिस्ट्री है वाटर हार्वेस्टिंग का, साथ ही साथ and community management of the water resource, और उसके साथ साथ किसका, कम्युनिटी मैनेजमेंट का, वाटर रिसोर्सेज का। This history includes tank for storing melt water called jing, और यहाँ पर जो स्टोर करने का जो हिस्ट्री है इसके पास, जिसमें वो मेल्ट वाटर को स्टोर करते थे, उसका नाम क्या है, jing. As well as an official called the Chudpon, है ना, Chudpon, who ensure equitable distribution of water, जो सिंपली क्या करता है, इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन करता है किसका, वाटर का। The regional environmental changes study further mention the tradition of the snow harvesting. अच्छा, स्नो हार्वेस्टिंग का यहाँ पे ट्रेडिशन है which involves building small barrier walls, ठीक है, जिसमें क्या होता है कि, अ, बिल्डिंग स्मॉल बैरियर वॉल्स, यानी कि अगर आपने देखा होगा तो राजस्थान तरफ एक हमने नाइन्थ क्लास में, अ, Social Science में सिंपली पढ़ रखा है कि वहाँ पे क्या करते थे कि जब बारिश होता था ना तो एक टंकी बना देते थे और उसको ज़मीन के नीचे ले जाते थे, ठीक है, और उसमें वहाँ पर स्टोर करके रखते थे पानी को, ठीक है, जिसका वो अलग-अलग पर्पसेस के लिए यूज़ करते थे। सेम केस यहाँ पर भी देखने को मिलता है कि यहाँ पर जो स्मॉल बैरियर, जो स्मॉल बिल्डिंग्स हैं, ठीक है, जिसमें बैरियर वॉल्स हमें देखने को मिलता है, वहाँ पर ये कहीं ना कहीं स्टोर करने का काम करते थे। फोर्थ और लास्ट पैराग्राफ में आते हैं। Since then four types of modern ice reservoirs has been developed, क्योंकि वहाँ पे चार टाइप्स के क्या कर किए गए हैं, मॉडर्न आइस रिजर्वियर्स जो है उस डेवलप्ड किए गए हैं। As identified by the, as identified by the Nasr, है ना, जो किसको किया है, नसर ने आइडेंटिफाइड किया है, एंड his को ऑथर, ठीक है। Basin structure store ice similarly to how Traditional zincs store water, ठीक है, यानी कि जो बेसिन स्ट्रक्चर है वो एक्चुअल में क्या करता है कि स्टोर करता है आइस को सिमिलरली उस फॉर्म में कि जिस टाइप से जिंक जो है स्टोर करता है वाटर को, ठीक है। चलो, while zinc are generally build around the same level of field, zinc को कहाँ पे बिल्ड किया जाता है तो, अ, जो सेम लेवल होता है फील्ड के सेम लेवल पे सिंपली इसको क्या किया जाता है, बिल्ड किया जाता है। Basin for ice storage and located at the altitude higher than a cultivated field so that water can freeze, ठीक है, इसलिए वहां पे क्या हो सकता है, वाटर फ्रीज हो सकता है। The advantage of ice basin over zinc and the advantage of ice reservoir वो ओवर वाटर रिजर्वर, ठीक है, मतलब क्या एडवांटेज है आइस बेसिन का जिंक के ऊपर, या फिर आप बोल सकते हो कि आइस रिजर्वर का वाटर रिजर्वर के ऊपर, ठीक है, is the evaporation is minimised, ठीक है, इससे क्या हो, हो सकता है कि इवोपोरेशन जो है उसको मिनिमाइज्ड किया जा सकता है। जैसे क्या होता है, वाटर इवोपरेट करता है, इवोपरेट करके फिर वो आपको बादल का फॉर्मेशन होता है, फिर वाटर साइकिल, उसके बारे में हमें यहाँ पे डिस्कस नहीं करना है। Is minimised and so more water is retain, इसीलिए वहां पे क्या किया जा सकता है, ज्यादा से ज्यादा वाटर को रिटेन किया जा सकता है। अब उसके नीचे हमें एक सिंपली ग्राफ दिया हुआ है, इस ग्राफ को आपको अच्छे तरीके से पढ़ना है और इस बेसिस पे अब हमें क्या है, कुछ क्वेश्चंस यहाँ पे प्रोवाइड किए गए हैं। तो चलो एक एक करके क्वेश्चंस को, आ, आंसर करना स्टार्ट करते हैं। Based on your understanding of the passage answer the given question, ठीक है, दे लेते हैं। ए पार्ट में दिया है select the option that is true for the two statement given below. जो नीचे में दो स्टेटमेंट दिया है इसके लिए कौन सा ऑप्शन जो है ट्रू है उसके बारे में बताना है। पहला है Ladakh has always experience water scarcity, 100% सही है। सेकंड में देखो क्या है, climate change has the increased water shortage in the mountain region world wide, ये भी 100% रीजन है, ठीक है। लद्दाख में वाटर स्कैरसिटी होता है, ये भी 100% है। सेकंड जो है वो भी 100% है, लेकिन कहीं से भी ना तो वन सेकंड का रीजन लग रहा है ना तो सेकंड वन का रीजन लग रहा है, तो ये ए और बी पार्ट जो है वो तो नहीं होने वाला है। सी पार्ट में देखो both a, both first and true are true, बिल्कुल यही हमें सही देखने को मिलेगा, that is option number C is the right answer of this question. B part में आओ, what has increased water shortage in the mountain region world wide, यानी कि क्या जो है वो इंक्रीज करता है वाटर शॉर्टेज का। अभी तो हमने ऊपर पढ़ा भाई क्लाइमेट चेंज, यानी कि बी का क्या राइट आंसर हो जाएगा, तो सिंपली आप लिख सकते हो क्लाइमेट चेंज, ठीक है। लिखते जाओगे, समझ रहे हो ना बात को कि कैसे क्वेश्चन यहाँ पे पूछे जा रहे हैं। सी पार्ट में आओ, why are the basins of ice shortage located at the altitude higher than a cultivated field, ठीक है।
आ, क्या है कि why are the basins of the ice shortage located at the higher altitude than the cultivated field. जो कल्टिवेटेड फील्ड है उससे हायर एल्टीट्यूड पे क्यों रखा जाता है? ताकि उसको मेल्ट करने से बचाया जा सके। तो इसका आंसर सिंपली लिख दोगे to save ice from melting, है ना, वो मेल्ट ना कर पाए, जब उसको मेल्ट करवाना रहेगा करवा लेंगे, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, बट अभी के लिए उसको ऊपर में से इसीलिए हायर एल्टीट्यूड पे इसीलिए रखा जा सकता है to save ice from melting, है ना, आइस को मेल्ट होने से बचाने के लिए, ठीक है। डी पार्ट में आओ, Zincs are generally built around the same level as, अभी हमने देखा भाई, अभी हमने कुछ देर पहले देखा कि इसको कहाँ पे किसके लेवल पे रखा जाता है, तो फील्ड के लेवल पे रखा जाता है, है ना। फोर्थ पैराग्राफ में भी हमने वहां पे पढ़ा था, क्या पढ़ा था, while zinc are, while zincs are generally built around the same level as field, यानी कि कौन सा हो गया, ए पार्ट तो आपका सही लग रहा है। सेकंड में देखो रोड, रोड के अलावा कुछ भी, सी कैनल नहीं, अंडरग्राउंड वाटर नहीं, यानी कि कौन सा होगा, ओनली वन, यानी कि option number D is the right answer of this question, ठीक है। ई पार्ट में आओ, zincs are generally built to retain the ice, ठीक है, हम्म, चलो ठीक है। The underline phrase means to the ice, hold the ice, है ना। अंडरलाइन फ्रेज जो होता है इसका मतलब क्या है, आइस को होल्ड करके रखना, ठीक है। तो यहाँ पे जो फिल इन द ब्लैंक्स आपको दिख रहा है वहां पे सिंपली होल्ड जो है वो फिल होगा, ठीक है। एच में आओ, सॉरी एफ में, एफ में देखो क्या है, dash has always been experienced by Ladakh seasonal water scarcity, है ना। यही तो हमारा था, पहला ही लाइन तो यही था भाई कि Ladakh always experienced seasonal water scarcity, ठीक है। और ये किसके अकॉर्डिंग था, तो मॉरिस नवंबर जो कि को ऑथर थे एक स्टडी के, ठीक है, बट उतना हमसे नहीं पूछा हुआ है। जी पार्ट में देखो क्या है, the amount of water in the month of the is in surplus, ये किस सरप्लस में हमें देखने को मिलता है, तो यहाँ पर एक मंथ जो था हमें सिंपली, अ, प्रॉपर फॉर्म में बताया गया था, कौन सा, जुलाई टू सितंबर, है ना, जुलाई टू सितंबर, ठीक है। ये वाला जो मौसम होता है ना उसी में हमें क्या देखने को मिलता है कि जो अमाउंट ऑफ वाटर होता है ना वो अपने सरप्लस में होता है, ठीक है। चलो अच्छी बात है, आगे चलो। There is no irrigation in the month of February as per the given chart. क्या वहां पे कोई भी इरिगेशन नहीं होता फेब्रुवरी के मंथ में? देखो वहां पे जो फेब्रुवरी का मंथ होता है एक्चुअल में आप यहाँ पे देखो तो उसके अकॉर्डिंग क्या है कि वहां पे इरिगेशन सिस्टम नहीं अच्छे से वर्क करता है। क्यों? क्योंकि आइस जो है वो धीरे-धीरे मेल्ट करना स्टार्ट करते हैं, और धीरे-धीरे मेल्ट करना स्टार्ट करते हैं क्यों? क्योंकि ये जो फेब्रुवरी का टाइम होता है ना तो ठंडा होता है ना तो गर्म, और वहीं से आइस जो है वो सिंपली मेल्ट करना स्टार्ट करता है, तो सारे के सारे वहाँ के रीजन जो है वहाँ पे वो फैल सकता है। इसलिए ये स्टेटमेंट जो होगा हमारा क्या होगा, बिल्कुल ही हंड्रेड परसेंट ट्रू स्टेटमेंट होगा। आई पार्ट में देखो क्या है, आर्टिफिशियल ग्लेसरीज, फिर ग्लेसरीज बोल रहा हूँ, ग्लेशियर हेल्प्स टू, है ना, आर्टिफिशियल ग्लेशियर, ये ग्लेसरीज कौन बता दिया मेरे को, मतलब बहुत मारने मन कर रहा है यार, ठीक है। आर्टिफिशियल ग्लेशियर जो होता है वो किस में हेल्प करता है, तो सिंपली वाटर शॉर्टेज में हेल्प करता था, ठीक है।
तो देखो क्या है, टू मैनेज वाटर सिस्टम, नहीं वाटर सिस्टम को मैनेज करने के लिए ये ठीक तो है बट हंड्रेड परसेंट नहीं बोल सकते। B alleviate seasonal water shortage, हाँ बिल्कुल भाई यही हंड्रेड परसेंट हम बोल सकते हैं कि वाटर जो सीजनल वाटर शॉर्टेज था ना उसको ये ओवरकम करता था। सी पार्ट में देखो क्या है, irrigate agriculture from melt water, नहीं बिल्कुल नहीं। डी जो है बिल्ड स्मॉल बैरियर वॉल्स, नहीं बिल्कुल नहीं। जे पार्ट में देखो क्या है, what does Ladakh uses a technology रिपर्जर लिखा है यार, रिजर्वर्स होना चाहिए था, ठीक है। यानी कि लद्दाख जो है वो किसका सिंपली क्या यूज करता है टेक्नोलॉजिकल रिजर्वर्स के लिए, तो वो सिंपली क्या उन्होंने बहुत सारे कंस्ट्रक्ट किए कर रखे थे क्या, दैट इज आइस रिजर्वर्स, है ना। आइस रिजर्वर्स जो थे उनको सिंपली इन्होंने क्या कर रखा था, कंस्ट्रक्ट करके रखा था, और उसके बेसिस पे हमें सारा का सारा जो आइस था उसको सिंपली क्या थे कि जो नॉर्मल लेवल होता है ना, कल्टीवेटेड लेवल होता है, उससे ऊपर में उन्होंने क्या किया था, स्टोर करके रखा था। तो इस बेसिस पे आप सबका एकदम हंड्रेड परसेंट सही तरीके से आंसर कर सकते हो। आई होप कि सारा का सारा पार्ट आपको बहुत अच्छे तरीके से समझ में आया होगा। कहीं कहीं पे जो बुक था उसने मिस्टेक कर दिया, कहीं कहीं पे बोलने में हमने मिस्टेक किया, उसके लिए हम दिल से आपसे बहुत सॉरी बोलना चाहते हैं, ठीक है। बट आपसे मिलते हैं अगली वीडियो में जिसमें हम लोग सेक्शन नंबर बी को कंप्लीट तरीके से डिस्कस करेंगे, जो कि होगा हमारा ग्रामेटिकल पार्ट, और फिर सी पार्ट को हम लोग अगेन डिस्कस करेंगे जो होगा लिटरेचर वाला पार्ट। तो एक एक करके हम लोग हर एक सेक्शन को डिस्कस करने वाले हैं। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में। कंप्लीट प्लेलिस्ट का लिंक मिलेगा आपको डिस्क्रिप्शन में, तो एक बार डिस्क्रिप्शन जरूर चेक कर लोगे। अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके रख लो, क्योंकि अभी बहुत सारे सैंपल पेपर को हम लोग एनालाइज करने वाले हैं। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए अच्छे से पढ़ाई करते रहो। All the very best for your upcoming examination.